हालो फ्रेंद्स कैसे आप सभी लोग आई होप आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे तो मेरे नम है अकाश कुमार और स्वागत करता हूँ मैं आप सभी के अपने चैनल केर वेल फार्म में तो सबसे पहले तो मैं सॉरी कहने चाहूंगा फ्रेंड्स क्योंकि जिस ट टॉपिक पर आते हैं तो आज का हमारा टॉपिक है एंटी नियो प्लास्टिक एदर तो हम देख रहें तब नी मेडिशनल केमिश्ट्री सेकेंड बी फार्मेसी फिफ्ट सेमिस्टर बात करें यहां पर तो इसकी हमारी यूनिट चल लई थी और यूनिट में हमारे दो बाहुत सकते हैं बहुत इंपर्टॉटन आपको पता है कोई वी मनलब सब्सक्राइब करा हो पहली यूनिट हमेशा बहुत होती है उसे कोश्चंज भी जादा आते हैं और पहली उनिट से सब्सेंदा पूछा शाता है तो इसलिए पहली यूनिट को आप बिल्कुल भी मि लेकिन खुसी की बाद यह है कि आज ही आज मैं यह पूरा जो चैप्टर हमारा एंटी नियुप्लास्टिक एजेंट्स हमारा कंप्लीट हो जाएगा जितने भी टॉपिक हैं सबका आपको मेकैनिस मिलेगा सभी ड्रक्स के बारे में मिलेगा यूजेज मिलेंगे और जो कुछ इसमें आता है एंटी मेटाबूलाइट इसमें भी हमारे यहाँ पर टोटल 6,000 हैं यहाँ रहता है यहाँ प्लांट प्रोड़क्स और यहाँ पर देखाता है तो यह टोटल पांच और अगर इसकी वीडियो अगर बनाते तो पांच से ज्यादा ही वानती पांच में भी करना दोस्तों के साथ सेयर करना देखते हैं कितने लोगों को यह लेंदी वीडियो पसंद आती है चलिए तो हमारा टॉपिक क्या है एंटी नियो प्लास्टिक एजन तो अब अगर नाम से समझें पहले आप सिंपल एक बहुत समझें तो यह हमारे वो ड्रक्स या वो दबाय ह होती है जो हमारी क्या करती है कैंसर को ट्रीट करने में हेल्प करती है तो अगर बताओं तो आज की जो वीडियो बहुत बहुत जादा इंपोटेंट है रीजन क्या है आदम पढ़ने वाले हैं कैंसर के बारे में अब ऐसी कुछ दो चार खतरनाक बीमारियां है जिनका अब बहुत कम चांस होते हैं इसमें बचने के तो आदम इसी बीमारी के बारे में पढ़ने वाले हैं और इसके बारे में जानना भी बहुत जरूरी है क्योंकि आप इसके बारे में जितना प्रीकॉशन लेगे ना उतना आपके लिए अच्छा है क्योंकि ये बीमारी बहु तो आप प्रिवेंट करेंगे हमको कैंसर पाइब तो इन सम्मेजिए नियो प्लास्ट कलिसे अब यह जो वर्ड ना इसको मैं अभी आपको दिफाइंड करूंगा पहले में थोड़ा कैंसर के बारें बताता हूं उस पर यह ऑटोमेटिक आप फीज को समझ आएंगे कि यह नि प्रवाइब देखे होगी हम लोग भी थे कितनी हम छोटे थे लेकिन आजम कितने बड़े-बड़े हो गई है पांच-पांच-छचा इंच के पैदा होते तब तो इतने नहीं होते ना तो बहुत जाता है अब आपको एक चीज़ पता होगी कोई भी जो इंसान है उसकी सबसे से छोटी काई क्या है और वेशली वात है समने पढ़ा होगा कि जोको भी बड़ी है वह मारी सेल के द्वारा मिलकर बनी है तो आगर कोई हमारा पर्सन है मालव लो च्टार्टिक में छोटा इतना था और वो अगर लो बासे इतना हुआ है तो यहां पर कही ना कही उसके सेल तो यहां पर आपने दिखा कि यहां पर अमाउंट बहुत जादा इंक्रीज हो गई तो यहां पर क्या ओर एक तरह से देखा जाए किसी भी पर्सन की ग्रोथ के लिए सबसे मेन और इंपोर्टेंट फैक्टर यहां पर क्या निकल किया था हमारा सेल ग्रोथ आ रहा है क्योंकि स्मॉल एस्ट यूनिट है अगर सेल बढ़ेंगे तो आटोमेटिक टिशू बढ़े अब बढ़े हुए तो मालो हर एक पार्ट बरावर से बढ़ा है ऐसा नहीं है कि जैसे मालो हाथ इतना कर इतना रह गया लेकिन पैर आपका बढ़ा होगा ऐसा तो नहीं होता ना जितने आपके हाथ बढ़ते हैं उतने आपके पैर मतलब जितना रेगुलर ऊपर वाले ने हो इतना सब इंसन बढ़ते चले दाते हैं तो यह एक रेगुलर मैशन नहीं होता है हमारे इतना बढ़ा हुआ है आपको पता है लकख cell था मारी body में अब यहीं हमारा further cell क्या हो जाएगा cell division को दारा 1-2 बन जाएंगे फिर इंद 2-4 बन जाएंगे यहाँ पर और इससे करते करते हमारी पूरी body में जो है एक cell से 2 बने 2-4 बने 4-6 चार से 8 बने 8-16 बने इस तरह cell growth हमारी होती किस से cell division के दोरा होता है तीसरी क्या पता लगी कि जो हमारा cell division होगा वो हमारे एक controlled way में होगा और manner में होगा ऐसा नहीं कि body का कोई एक party बड़ा हो रहा है सब जगे मतलब सब की पूरी दयादरिश्टी होती है और हर एक part जो हमारा develop होता हर एक part हमारा बड़ा होता है तो इस तरह हमारी यहां पर cell growth होती है अब cancer की बात करते है cancer के actual में तो जैसे ही हमारी पूरी body है ठीक है यहां पर इसी से काम चला लो अब मैं कोई artist तो हो नहीं यहां पर मालूम उमने कोई ऎक part फखले है इसका हमने हैंड ले लिया अब क्या होता है cancer की कोई एक special जगा पर क्या वजाता है cell growth क्या हो जाती है जादा बड़ाती है यहां कि cell growth किस में जावी थी cell division है और किसे इक बढ़र जान क्या हो जाती है यहां हमारा इस से जाग हो जाए इतना बड़ा हो जाए आपको यह तो राक्षे से जादा हो गया तो एक पर प्लेस पे कहीं पर क्या हो जाता है जो सेल हमारा डबलब हो रहा था सेल के जो डिवीजन हो रही थी वह हमारी अब नॉर्मल कंडिशन में अनकंट्रॉल होने लगत तो एक आपको यहां पर extra cellular mass मिलेगा extra body mass मिलेगा और जो यह मास होता है इसी को हम क्या बोल देते हैं tumor बोल देते हैं और यही हमारी किसकी सुरुयात होती है cancer की सुरुयात होती है आप इसको ऐसे समझो यहां पर मैंने यह बता रखा है पेरेंट सेल हैं इससे हमारी यह cells बन रहे नोर्मली और सेल हमारे cell division के दौरा बनते हैं और cell division के अंदर के हमारी process होती है mitosis और मियोसिस इसको हम अपने हैचेपी पगराएं पढ़ चुके थे बस आप इतना समझो इसको आप यादा मत समझो नहीं आता तब भी इतना समझे ल को यहां पर क्या हुआ है एक्ट्रा हमारी growth होने लग गई ऐसा होना चाहिए यही हमारा बड़ा हो जाता लेकिन यहां पर एक particular जगा पर क्या हो गया तो इसी को क्या बोलते हैं नियो प्लाद्मा बोलते हैं यांकि अगर आप इसको define करोगे तो क्या बोलोगी अगर नॉर् नियोप्लाज्मा होता है धीरे धीरे क्या होता है यही हमारा हार्ड हो जाता है क्योंकि जहां भी और बॉलत हो जाता हर्गे होका मतल Rabbit हमार से इस और ता ट्योक्र का रूप ले ले तो इस तरह से हमारा जो कैंसर बाद में डबलब होता यान कि पहले नॉर्मल से पर इस ने उप्लाजम पर नियोप्लाजम से यहां पर एक ट्यूमर से जनरेट हो जाएगा और हमारा क्या कॉस करता है तो आप लोग यह कंसर की छोटी-मोटी कहानी समझ गया हूंगे किस तरह ह हमारा cancer जो है यहां पर बॉड़ी में डबलब हो रहा है किसी भी पर्टिकुलर जगा पे तो नियो प्लाजमा आप समझ गया होंगे अब एक कहानी और समझो on the basis of their nature यान कि जो हमारे ये ट्यूमर बना है यह हमारा दो तरह से फॉर्म होता है यहां पर सिंपल दी बात है नियो आप यह कैसे को नियोप्लाजमा गए आप समझा जब हमारे आप यह हमारे हो चोड़ाता कि उकिसार जाता मखकर या यहां यहां पर कुछ डबलब हो रहा है तो बहुत ही आसानी से फिर कैंसर को ठीक भी कहता सकता है तो यह एक विनाइन कंडिशन होती यहां पर कोई एक बॉडी के पर्टुकुलर एरिया मालो यहां पर इस तरह से हमारे एक नियो प्लाज्मा या ट्यूमर जन्रेटू का है तो यह हमारा एक नॉर्मल हो गया दूसरी हमारी आती है मेलिंग नेट कंडिशन तो यह सबसे जादा खतरना कंडिशन होती है इसके पीस्टीर होगा विनाइन उसके जहाँ है क्या करेगा में यह कर friends करेगा मेटस्टी यहां कर दिया do होगा तो अब यह की टाल के जभार होगा यान की अब यहां से हमारे बलड के तक को ourselves आ था हुए हमारे हो सकता है यहां पर पहुंच कहिंए में हो सकता आफिजी में हो हो सकता हमारे यहा पर लंक्स पवह जाए न यहां पर यहां tि रखेंगे आ उसका हम बोलते हैं इसी लिए खतरनाग एक 복mar कि रखेंगे पर्षिब्ट के तो यह सब्सक्राइब कि लाइफ रहाती है क्योंकि यह बहुत जादा डेंजरस हो जाता है तो इसलिए यह बहुत जरूरी है कि जो कैंसर का इलाज होता है तो आप लोग यह समझ गए होंगे सारा कुछ अब चलिए मैंने आपको बताया था इसका मतलब क्या था एंटी नियो प्लास्टिक का एंटी नियो प्लास्मा हमारे क्या होता है ऐ सक तो इसीलिए यहां पर क्या करते कि कि जो हमारे एंटी नियो प्लास्टिक देर्स इंट्स है यह उमारे जब हमारे गान से को तो उस condition में यह दवाएं हमारी क्या करती है इस चीज को treat करती है क्योंकि जब वह condition हमारी malignate में पहुंच आएगा तब तो उसका इलाज पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि वह बहुत दादा तो इसी condition में उसका इलाज करते हैं में इसीलिए में जो हमारे क्या बोलते हैं क्या इंटी न्यो प्लास्टिक बोलते था हैं तो यह सारा फंडा है हमारा तो हर चीज से cancer mostly आपको रहा जैसे आपको किसी को ने वह रहा है sorry sorry for my wedding मतलब देखा जाए हर चीज़ से खत्रा आया cancer के लिए जैसे देखो radiation आ रही है उपर से अब radiation कैसे आपको पता है आज के दमाने में mobile बहुत चल रहे हैं mobile जो खंबे होते हैं उसके भूबी खड़े हुसते भाए हैं लट्टे उनके लगते जा रहे हैं tower लगते जा रहे हैं तो इन चीज़ से क्या हो रही है radiation बहुत जादा क्या हो रही है and radiation जो हमारी होती है वो हमारी बहुत बड़ा cause होता है cancer के लिए ठीक है एक radiation UV rays है तो UV rays तो हमें sunlight के द्वारा ही यहां पर मिलती है तो हमारी पूरी एर्थर्स को कौन कवर किया हुए है ozone layer और ozone layer क्या करती है हमको इस UV rays से बचाती है अगर ozone layer को कुछ हो गया तो यह UV rays आएंगी यह skin को जलाएंगी और cancer को cause करेंगी तो UV rays भी एक बहुत बड़ा cause होता यहां पर cancer के लिए और UV rays का इस्तिमाल बहुत बगा किया जाता अगर plastic के बरतन में गरम चीज़ा नहीं पीडी चाहिए reason अगर आप गरम कुछ पीएंगे तो वो plastic होगी वो धीरे धीरे पिगलेगी और जब आप उस चीज़ को खाएंगे तो आपके body के अंदर भी जा सकती है जो बहुत जादा हनुपिल कहोंगी plastic ना गलती है ना खतम होती है उसका केवल reuse ही कर सकते है तो plastic यह बहुत बड़ा reason और भी बहुत सारे chemicals हो गए जो आजकल मिलावट हो रही है बहुत सारे सामानाद हैं मार्केट में बहुत सारी दवाईयां ऐसी हो गए लावट वाली तो बहुत जगए ऐसे chemicals हैं जो हमारे cancer को cause करते हैं फिर एक बहुत बड़ा reason आता है यहान की genetic अगर आपके parents में किसी को अगर यह हो सकता है तो बहुत जादा chance होते हैं कि उसको बच्चे को भी हो सकते हैं जरूरी नहीं कहा रहा हूं मैं ऐसा नहीं कहा रहा कि होगा ही होगा लेकिन हाँ chances यहाँ पर बहुत जादा भड़ जाते हैं तो अगर कोई भी जैसे reason होता है कि आपके parents या कोई family में उपर अगर किसी की history होती है कि यहाँ genetic में किसी को cancer रहा होगा तो बहुत जादा chance होते हैं बच्चों में होने के तो precaution ज्यादा कहसे ही और check up बगएरा time से कराते हैं तो यह सब reason यहाँ पर होते हैं अब genetic के पीछे reason क्या होता है देखो एक हमारे होते हैं body में onco genes present होते हैं और इसमें दो तरह की genes आते हैं उनको suppressor genes और onco stimulated onco word का मतलब आता है cancer बाला तो जो हमारे onco suppressor genes होते हैं यह क्या करते हैं हमारे cancer की चीज़ों क्या करते हैं थोड़ादा कम करते हैं cancer के cello को कम करते हैं अब अगर किसी बजा से यह onco suppressor genes है वो हमारे अगर कम हो जाते हैं तो यह cancer को बढ़ाएंगे अब जिन में genetic जो मालो जो ऊपर से आएं जीन्स बगर हमारे अंदर तो obviously बाता है अगर किसी को family में cancer रहा होगा तो उन से जो हमारे अंदर genes आएंगे उसमें यह चीज़ हमारी automatic कम आती है तो यही reason है कि उनको जो cancer होने के chance होते हैं वो थोड़े बढ़ जाते हैं ऐसे कोई खत्रे वाली बात नहीं होते है लेकिन हाँ precaution आपको जरूर देनी है फिर आपने बहुत जादे देखे होंगे BD, गुटका, पान, मसाला, कोवेर इन सब पे इतने बड़े-बड़े में इतने गंदे-गंदे मूँ बने होते हैं यहाँ खाने से इसको cancer हो जाता है फिर भी लोग उसको खाते हैं तो इन सब से भी बहुत जादा safety करनी है और अगर कोई ऐसी आदत में हैं तो प्लीज छुटकारा करतो इन सब से बच्चिताओ अक्षय गुमार हर मूवी में बोलता है प्लीज प्लीज बच्च आप करो इन सब चीज़ों से ठीक है तो यह कुछ हमारे reasons हो सकते हैं ठीक है चलिए अब हम कुछ और बाता जानते इसमें हमारी का उतल से अब नॉर्मल और अंकंट्रॉल से निजन होने लगता है क्यांगि क्यांसर बहुत मतलब इसके बारे में जतना आप लए ले लेंगे वह आपके लिए रियल लाइफ में भी बहुत जादा यूसफुल रहता है ठीक है चलिए तो वही इसका ग्रोथ हमारी फॉल मतलब प्रॉफर भी में नहीं होती है जो हमारे चैन्सर होने लगता है और एक और जरूरी बात जो मैं आपको बताना बोली है वो क्या है नो अपॉप्टोसित यापने पढ़े तेस में क्या होता है तो यहां पर बैलेंस बना रहता है बैलेंस होता है नए सेल्स बन रहे है पुराने मर्ट जा रहे है तो यहां पस रेकल बैलेंस बना रहता है हमारे बॉडी में इस में क्या उजाता है कि अगर पर लॉप सेल्स की अमांट बहुत बहुत तो यह भी कुछ रीजन यहां पर उजाते हैं जिसकी वजाए से इमारे सेल जो है यहां पर बहुत जादा अमंट में उजाता और वो एक टियूमर का रूप ले लेता है यहां जानकि एक बहुत बड़े मास का रूप यहां पर चलिए अब बात करते हैं जाना की तो बैसे दे जितने पार्ट्स में water को सकता है उतने जादा इसको हो सकता है तो यहाँ पर main यहाँ पर कुछ लिखिया है उनको मैं आपको बताता हूँ जासे पहला मारा आता है यहाँ पर carcinomosis तो इसमें क्या होता है कि जैसे skin है और skin के नीचे कोई तो फिर यह कुछ हमारे सैड़ों मस्क पर एक नाड़ ह तो इन सम्मे अगर इस पर नियूट करता है कि जो हमारा त्यूमर जन्रेट हो राता था स्टार्टेंगा नियो प्लाजमा वो कौन सी प्लेस पे या कौन सी लोकेशन पे जणरे उसी के बेस पे इस कैंसर का नाम रखा जाता है जैसे यहां पर अगर ब्रेस्ट में हो रहा है यहां पर तो यह ब्रेस्ट कैंसर कैलाएगा अगर लंग्स में हो रहा तो यह क्या कैलाए यह ब्लड कैंसर आपको नॉर्मल यहां बताई दिया जाने कि जो हमारे ब्लड सेल्स होते इसके अंदर यह देखाजाता है यहां पर कहलाते हैं लिउम्पोफॉबस कैंसर तो यह हमारे चार तरह के बिसिकली हो गए और बैसे आप इसको और भी जादा कोई भी मतलब कहीं आत सकते हैं तो यह सब तो हमारा हो गया टोटल कैंसर के बारे में अब बात करते हम ट्रीटमेंट ऑप कैंसर के बारे में जो में टॉपिक है और इसी के अंदर हमारे यहां पर अगर हम देखें बेसिकली तो सर्जरी भी एक ऑप्शन हो सकता है लेकिन यह थोड़ा देंजरस हो के लिए तो यह थोड़ा देंजरस हो जाता है लेकिन आज कल थोड़ा एडवांस हो गया सिस्टम बहुत लोग मतलब सर्जरी वाले डॉक्टर्स हो गई है तो इसके हम इतने जादा मतलब वह नहीं है फिर हमारे यहां पर आता है कीमो थेरेपी और रेडियो थेरेपी रेडि रेडियेशन ठेरपी कहलाती है ठीक है तो इसके अंदर हम कुछ रेडियेशन के जारा इन चीजों को जला देते हैं इसके थोड़े साइड एफेक्ट भी होते हैं जैसे अब मालो यह हमारा मेन है कैंसर का बाकि हमारे नॉर्मल है तो अगर इस पर हम रेडियेशन डालेंग तो खतम किया रहता है लेकिन यह सब नॉर्मल चीज़ कर रहा है तो चलिए केमियो थेरपी के अंदर हमारे क्या थे यह यहां पर एंटी नियोप्लास्टिक एजट्स हमारे एक इस पेसिलाइश तरह के ड्रग होती हैं जिनका हम यूज करते हैं कैंसर के लिए और इनका पह यहां पर तो यह cancer cell को destroy तो कर सकते हैं लेकिन इनके कुछ side effect भी है जैसे nausea, hair loss बालों का और सबसे जाता है जैसे blood pressure एक्दम low हो जाता है वहां पर फिर mouse में ulcers बगएरा कोई से हो सकते हैं तो यह कुछ side effect है जो general anti-neuoplatic के देखने को मिलते हैं ठीक है फ्रेंट चलिए अब side effect आके देखने को मिलते क्यों है क्योंकि region जो हमारे anti-neuoplatic होते हैं यह एक्ट्वल में cytotoxic action प्रोवाइड करते हैं यह हम कह सकते हैं cytotoxic होते हैं नीचर में अब यह cytotoxic का मतलब आप क्या समझेंगे साइटो मर्ड यहां से आ रहा है toxic का मर्ड आप क्या समझ रहे हैं dangerous तोड़े जहरी रीजन क्या है क्योंकि anti-neuoplastic का का कामी क्या है कि यह हमें से cells को भी तो मारना है आप basically समझें हमें क्या करना होता है इसका मकैनिघ्र हम समझें तो यह हमारा cell है इसकी cell division हो रही है और वह एक uncontrolled और अब normal में हो रही है जो further क्या करें यह नियो तो दो चीज़ा हो रही थी, एक हमारा cell जो क्या हो रहा था, cell division हो रही थी, और इसकी वज़ासे क्या हो रहा था, cell में growth हो रही थी, दो चीज़ा हो रही थी, और एक हमारा यहां पर क्या हो रहा था, जो हमारी apoptosis है, यान कि जो cell की death है, वो हमारी रुख गई थी, तो ये इन युपलाटिक एजन्स काम करते हैं अब देखो यहां पर क्या है कि यह सेल को पिली भी करेंगे और सेल को अगर कोई मारे गा तो थोड़ा सा डेंजरिस तो होगा सेल को मार रहा है अब हो सकता है कि कैंसर के सेल है उसके साथ साथ जो नॉर्मल बॉडी के सेल्स है वो भी डैमेज होंगे और यहां पर आपने मारा लेकिन एक दू गूसे तो आपके भी लग जाते हैं तो यह नॉर्मल फाइट में चलता रहता तो उसी तरह यहां पर क्या है कि अपनी बॉडी में भी थोड़ा बाद नुकसान होता है अ यह हमारे साइटो टॉक्सिक नेजर के होते हैं या थोड़े से जहरीले होते हैं जो सेल्स को मारने की दम रखते हैं ठीक है चलिए तो यह मैंने आपको नॉर्मल मेकेनिस्ट बता दिया पूरे का पूरे एंटी नियूपलास्टिक एजएंट का क्या में काम है कि यह सेल डि तो इनको एक और बात बता दूँ एंटी कैंसर ड्रक्स भी बोलते हैं तो इसमें कंफ्यूज नहीं हो ना कहीं कुछ लिखा हूँ चलिए तो बेसिकली यह यहां पर जो हमारे स्लेवर्स है मैं यहां पर एक चीज और लिख देता हूं क्लासिप किसन साथ में कुछ चीज एक्ट्रा क्लासे जुड़ी हों कुछ हमारी एक्ट्रा क्लासे नहीं हों तो इसलिए यहां पर यहां पर यहां पर टोटल श्य ड्रक्स देखने हैं फिर हमारे यहां पर आते हैं एंटी मेटाबोलाइट जाते हैं और इसके अंदर भी हमको कितने देखने हैं य ड़क लेक्ने हैं तो हमारा मेन काम हाजान की जो मुइन होगा हर एक क्लास का वो हमारा अलग-अलग होगा उसको हम देखेंगे फिर हिन सबी ड्रक्स के बारे में भी हम यहाँ पर देखते दाएंगे ठीक है चलिए तो यहां पर पहला हमारे यहां क्लास किसका आता है अलकाइ लेकिन यह हमारे यह लाइन भी आपको लिखना जरूरी है अगर कभी अलग से कोश्यन आता है जैसे आपके सामने आया कि अधर यह लिखना पड़ेगा तो अगर कभी पूछात आता एक्जाम बगर आम कहीं पे तो आपको यह चीज़ भी लिखनी है और एक और बात मैं बता दूं कि जैसे हमारे ड्रक्स है तो इसका एक में यहां कॉमन मेकेनिजम आपको बताऊंगा फिर जो यह हमारा कॉमन मेकेन में जो इस क्लास के अंदर हमारे ड्रक्स आते हैं उन ड्रक्स पर भी यही हमारा फॉलो होता है तो अगर कभी जैसे एक्जाम आता है तो यह नहीं पूछेगा यह भी आ सकता है कि आपके सामने कुश्यन आए कि हमको मैक्रो मी क्लोरो इथमाइन का आपको क्या लिखना है मे लिखेंगी तो आप उसको लिख देंगा ऐसा नहीं आपको आंफ्य है कहीता है लोग में दीगे 15 नमर में आ गया कर देना है मेट लो एक है मीन ब्रूट कर जाना है ठीक है चलिए तो इसी तरह हम समझते हैं कौमर अपना अलकालेटिंग एजेंट्स के बारे में तो यह हमारे वह ट्रक्स होते हैं जो हमारे एंटी-neioplastic और एंटी-cancer मेरे एक माईटोसेश प्रवसेश एक हमारी मियुसिस थी है बनों में होता है तो हम बिदने हैं तो नियूक्लिड होते हैनаб जो मारा फडर सब्सक्राइब में नट साथ है नूकलियस से यूर्ज है इसके उमारी होती है सबसे होती है तो ऩसुन होती है तो क्या होगा है यहां वोड़ा हो यह दिगा दिखा दिखा दिया तो एक और गवर करेंगे तो नुकलीर्स के अंदर हमारी का होता है genetic material होते हैं तो अब इसलिवार तेवल दो हिर अलग अलग बन रहे तो इसके अंदर जो genetic material हो भी तो अपस्में divide हो जाएंगे न तो यहां पर platforms अलग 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 dc नुकलीर्स में बन जाते हैं अ हczaगर हमारी yön na Chelsea जो genetic material है यही हमारे डिवाइड नहीं होगा तो न्यूकलियस डिवाइड होगी मतलब भी नहीं है तो पहले हमारे क्या होते हैं यहाँ पर न्यूकलियस जो हमारे अंदर के वो हमारे क्या होते हैं यहाँ पर डिवाइड होते हैं और न्यूकलियस के अंदर हमारे डियाने और यह नूकलियस और एक हमारा याद आएगा यह नूकलियस और इसके अंदर हमारे क्या होंगे यह DNA फॉर्म हो जाएंगे तो इस तरह हमारी जो है नॉर्मल यहां पर क्या होती है cell division यह मैंने आपको यहां पर दिखा दिया है nucleus इस तरह हमारा बनेगा यह notes बगरा मैं आपको सब provide कर दूँगा आपको website बगरा पर या कुछ time माद आपको यह सारा कुछ available हो जाएगा अभी बस आप अच्छे से समझ लो अगर आपका concept clear हो जाएगा इसी की तरह हमारा एक और DNA बन गया तभी तो हमारी जो अलग अलग नूकलेस के अंदर गए तो यह जो हमारी चीज़ है यान कि एक DNA से दूसरा DNA जो बन रहा है इसको हम क्या बोलेंगे यहां पर DNA replication जो replication है इसको हम एक तरह से reproduction भी बोल सकते हैं यान कि क्या हुआ एक DNA से यहां पर क्या हुआ दूसरा DNA हमारा जन्नेट हो रहा है ठीक है चलिए और यह जरूरी भी है अगर मालो यहां पर सिर्फ एक ही DNA रहता तो फिर यह हो जाता भाई लड़ते आपस में यह नूकलेस यह करता नहीं इस वाले में रहेगा DNA यह करता नहीं इसमें रहेगा तो यह तो बहुत जरूरी प्रोसेस है कि DNA का हमारा replication होना ही होना है अगर यह DNA मालो हम इस सेल के अंदर से DNA हटा दें तो क्या यह सेल जिंदा रहेगा सोचो आप अपने पास नहीं रहेगा और यहां कि DNA हमार नहीं है और जो हमारे cancer वाले cell है उनको में मार नहीं तो है और जो हमारे cancer वाले cell है हो जो हमारे न४ क् vẫn कर दो हम क्या होगा और तो हमको झारोरी है कि DNA होता है ङह इस धिडियान के दवीजन के द और और अगर हम spokes और यह यह हो रही अगर हम इस process को रोक देते हैं तो हमारे यहां पर छेडगान हो जाएगी और यह cell हमारा क्या हो जाएगा death हो जाएगा और यह हमारा further जो हमारे यहां पर division हो जाएगी रोक जाएगी तो एक हमें यहां रास्ता में लिगा cancer को रोकने के लिए कि cancer की जब शुरुयात condition है यानि कि जब वो नियो प्लास्मा और विनाइन condition में है उसी टाइम पर हम क्या कर सकते हैं कि cell को और ज़्यादा growth होने से और ज़्यादा उसको solid और कड़क होने से हम हाँ पर रोक सकते हैं औ तो बस यही काम हमारे क्या करते हैं यहां पर alkylating agents करते हैं इनका काम क्या होता है कि जो हमारे DNA की replication हो रही है उस चीज को हमारे जो alkylating agents है यह क्या कर देते हैं ब्लॉक कर देते हैं और जैसे हमारे DNA की replication ब्लॉक हो जाती है हमारे जो cell यहां पर cell एक तरह से हमारे DNA में कोई छेड़कान हो गई तो एक तो हमारा cell पूरा मर जाएगा यह cell हमारा इनेक्टिव होजाएगा और यह हमारा फॉर्दर क्या होगा यहां पर हमारा division नहीं कर पाएगा और जब cell एक से दो नहीं वनेगा तो आठोमेटिक से ऐल मर रीजाएगा तो यह हमारा बहुत यह अच्छा काम यहां पर होता है तो यह हमारे एजन्ट क्या करते हैं इनके पास इतनी होती है कि यह ने की रैप्लीकेशन को ब्लॉक कर सकते हैं यह आपको पता चलिया चलिए अब हम थोड़ा आपको देशी बासा में सारा में पता लग गया अब हम थोड़ा ना सिस्टमाटिक तरीके से समझते हैं कि आखर यह जो हमारे एलकालेटिंग एजन्ट से यह मोश्टली मारे नाइट्रोजन मस्टर्ड की क्या होते हैं डेरिवेटिव तो हम इसी के वेस्ट चलिए और टोटल हमारे पास चार ऐसें बेस्ट में तो तो यहां पर मैंने इन सब को लिख दिया है पहले हमारे क्या होता है और यह हमारे कुछ इस तरह पेर में डबलप होते हैं यानि कि जो हमारा सी होगा इसके साथ हमारा जी प्रिजेंट होगा टी के साथ हमारा ए होगा यानिकि यहां पर क्या कीज़ है साइटो साइन जो हमारा साइटो से ने इसके साथ हमारा क्या प्रिजेंट होता है तो इस तरह यह हमारे बेस में यहां पर प्रिजेंट होते हैं ठीक है चलिए तो य या अब DNA अपना असर दिखाएगा नहीं दिखाएगा क्योंकि यहां पर क्या हो गई है डी एने की यहां पर क्या हो गई है मिस मैचिंग हो गई है मिस पेर हो गई है तो इस वजह से क्या होगा कि अब जो डी एने का एक्च्वल वर्क है वह यहां पर काम खतम हो जाएगा और और रिमॉट के अंदर प्रिजेंट तो अब अगर क्या करो आप अपने सेल लेना और सेल को बस आप निकालना और उल्टा करके सेल को जो आप रिमॉट के अंदर डाल दिना क्या आपका रिमॉट काम करेगा क्योंकि आपके सेल से चलता है सेल भी प्रिजेंट है यहां पर क्य क्या होता है कि हम क्या कर देते हैं आपको ब्लॉक है तो हमारे यहां पर प्रिजेंट होते हैं नायटोजन श्रड और इसका आपको यह कौमन डायग्राम यहाँ पर दिख रहा होगा एक नायट्रोजघन है इसके साथ है पर यहाँ पर हमारे हमारे सीय के चैनल सीय को यहाँ पर चैनल होता है यहास इथा तो यहां पर क्या होता है कि lequel neighbors नौन फ़ीरिवर सिभ सेंस यह कार्वोन हैं और किया इसको समझते हैं इसको मैंने यहां पर इस तरह अतार लिया लॉन पेर च्ब्रबगीं और क्या जिंद्रय कि आप रहाएषे इस के उपर आटेक करेंगा अब देखो जैसे हमारा तो इस तरह एक ट्राइंगल फॉर्म यहां से पादाएगी और यहां से जो सी एल निकल जाएगा ठीक है ऐसा नहीं है जोड़ा नहीं मैंने दिखाने के लिए रख जाएगा आप बोलो के सी एल कहां गाइब हो गया यहां से पाहर हो गया अब एक चीजा आप नोटिस करोगे होगे तो नाइटोजन के पास क्या होगे वन टू त्री फॉर चार चीज़ा होगी तो नाइटोजन पर क्या जाता है प्लस यहां पर चार जाता है और बाकी नीचे का हमारा क्या है सेम फंड आए तो यह हमारा एक होता है अब क्या होगा अब अगेन क्या होगा यह वाला सी लाग और यहां पर कार्बोणियम आयन बने गाया जो हाइली रियक्टिव है और यह किसी भी चीज पर बाइंड होने के लिए एक दम तयार बैठा हुआ है तो यह हमारे यहां पर पहले डबलब होते हैं अब समझेजिते हैं मेंन में क्या होता है कैसे होता है तो देखो हमारे मैं पता है हमारे होता यहां पर dna में हमारे क्या के प्रेज़ेंट होते है wait and aureanoneघ तो हम यहां पर क्या समझते कि यह हमारे यह एक्छल में नहीं है यह अपना लगाओगर देआ हिस मैं आप एक करते इस existe करते कैसे करते हैं आप इसको समझोल हो यह हमारा वही ऐगरी डियाएंप सायनट है यह जो हमारे क्या मैं अब यहां पर qleas furniture है आप इसकी नर्गों मारा क्या मेसे हमारे 70 आई छूय जा सट है है वह हमारे इस साथ में नमर की nitrogen पर आखे क्या कड़ां tips on является बााइंड को पता है कि हमारे क्या आट से महारे कि हमारे हैं किशन के ने से मारा ब्रहन दोता है तो से महारी क्या ओकता है इस Keith in possibility करें पर कि यह usher 시 Bahe compartir में क्लीजें देखते हैं कैसे इस हमारा उठके क्या हो गया यहां पर हमारे यह जुटाता है तो बाकी चीज़ हमारी यहां पर हमारी यहां सेक्ट्राइब कर अगर आप नाम से समझोंगे यहां पर क्या हो रहा है कि ये हमारी dna chain यह मारा गोईनेन और इसके यहां पर क्या जोड़क है और यह हमारा एक अपर अपना फंक्शन नहीं देगा अब जो कहानी होती है वो अभी रुकती नहीं है यहां पर nihilating events यहां पर अब मारेंगे यहां पर यो udah कह ​​äक पर हमारा नम obrigado ज़र और निग अब सी आएंगा है क्या होता है हमारे यहां बरस यहां को साथ मीरियों नमबर में बैसे आइगधी भी तो इस side पे तो जाके हमारे यह bind कर गया एक side तो हमारी अभी भी पची है तो यहां भी same हमारा funda होता जो हमारा पहले हुआ था यह nitrogen पे जो loan pair है वो हमारे यहां पे जाके bind करेंगे और यहां पे जैसी bind करेंगे यह हमारा फिर से वही वाला tri cycle यहां पे तीन हमारी ट्राइंगल बनाएंगा यहां पर और इस पे पॉजिटिव चाहर दाएगा और इस side हमारे यह automatic पहले से dna chain अटे से अब क्या करेंगा यह चीज़ हमारी फिर से एक दूसरे dna के साथ दूसरे dna के जो गवैनिन है उसकी साथमी पोजिशन पर फिर से अटेक करेंगा तो जैसे हमारा यह साथमी पोजिशन पर यह बाइंड करेंगा यह फिर से हमारा अगेन इसी की तरह क्या हो जाएगा पूरा का पूरा structure बन जाएगा तो अब यहां देख रहे हो एक एक हमारा नाइटोजन मस्टरडाइस ने यहां पर दो डियने के यहां पर क्या कर दिया है एक बेस पेर यहां पर जोइन कर दिया और यह अलग अलग होंगे यहां पर आप देख रहे हो एक हमारा यह जुड़ गया एक हमारा यह जुड़ गया यह हमारा गौइनन है यह हमारा जो ग्वैनेन है वो हमारे अलग होता है separate होता है डियाने के साट है उलग से हमारे आपर क्या जुड़े का क्या अलक से हमारे ग्रूप ग्रूप इसकूरे वाले इसमें कुछ स्पंक्सन बतल दिया या बीच में अपने कुछ और बीच में आपने प्लास्ट की कोई चीछ रख दी तो क्या अब सैल अपना काम करेंगे प्राफपर नहीं करेंगे तो सेम यहां पर क्या हो रहा है कि इस के ताथ क्या होदाएगी मिस पेर करा देते हैं और और यह कंपाउंड ही बदल गया सिंपल था देखो ना यह गोईनिन यहां पर इनकी क्या करा दी इसने क्रॉस लिंग करा दी देखो यह हमारे नॉर्मल थे यह हमारे नॉर्मल थे इनकी क्या होदाएगी क्रॉस लिंग क्या करेगा इस वाले गुनिन के साथ में एक तरह से यहां पर बाइंड करेगा क्रॉस लिंग करा दी और आपको याद हो तो डिया-ईआफ्ट प्राइब हमारी सिंपल परायों को ko zag प्राकें ** आफ्ट करेगा दूसरी चीज यहांबर क्या हुई है आपनॉर्मल बेस डिया-इसे होथी है यहांपर किसे साथ होती है माद किस मेरित गृण इलिन और गुरिन की होगी, यह हमारी यहां पर पॉसिवल ही नहीं तो यहां पर DNA का फिर से हमारा structure क्या हुआ, बदल गया, तीसरी हमारी क्या होगी, season of DNA strength, इसका मतलब क्या है कि कहीं कहीं हो सकता है, कि इन सब के दौरान हमारा कहीं DNA का जो strength है, यहां पर यह कहीं से miss हो जाए कहीं से तूट जाए, तो यह भी एक तरह से DNA में क्या होगी, खराबी होगी, तो यह कुछ ऐसे फंडे हमारे होते हो और finally हमारे यहां पर क्या होगाता है, DNA एक तरह से खराब होगी, और इसकी बज़ए से क्या होगी, जो हमारा DNA की synthesis रुख जाएगी, क्योंकि DNA में क्या होता है, साइटोसिन के साथ, साइटोसिन के साथ, लेकिन यहां गुएनिन की यहां पर क्या हो रही, बेस पेरिंग यहां पर बना दिये, तीसरी यहां पर क्या हो सकता है, कहीं से हमारा इस ट्रेंड टूर आए, और DNA यहां पर incomplete हो तो इन सब रीजन से यहां पर क्या होगा, तो फाइनली हमारा जो DNA synthesis थी वो हमारी यहाँ पर रुख गई और DNA replicate ही नहीं होगा यहाँ पर सिंपल दफणना देखो अगर यह DNA यहाँ पर replicate नहीं हो रहा तो भई ना तो यह cell के हमारा nucleus यहाँ पर क्या होगी रुख दाती है तो यह हमारा पूरा यहाँ पर क्या यहाँ नाम से भी जानते हैं अब यहाँ इसका मतलब होता है यहां पर अटेच है और यहां पर हमारा के जूड़ा था है नहीं पर आता है मार इत को धिनोट करता है तो इस तरह इस पूरे नाम तो हमारे इन सभी compounded unhappy क्या बना हम रहा हमारे जहीं नाम तो यह महारा नोर्मल और पहला पहले इंपूर्टेन ग informed ऑना यहा पर आता है दिर हमारे लिए फॉर्म हम इसके लिए नि यहां रहता हैं और दूसरी से को मैं यहां पर थोड़ा डिटेल्स में आपको बताता हूं यह हमने ले लिया अपना फिर यहां पर यहां पर यहां पर एक और ऐसे करके बना सकते हैं यह यह उठा नहीं इसको में 2 को अठा दिता हूं तो इस तरह हमारे ये compound है अब यहां पर होता है कि जो हमारे ये n है ये n क्या करेगा इन दौनों cs2 ऐस डू को अपने पास क्या करेगा खीचेगा तो एक बार समझ लो इसका s2 आ गया हमारा एक बार इस n के साथ ठीक है अब obviously बात है कि n के पास स के साथ पहले हम जोड़ते हैं इन के साथ हमने जोड़ दिया फिर न के साथ हम जोड़ते हैं नीचे वाले हमने यहां जोड़ दिया फिर हमारे यहां पर क्या बसते हैं तो इस तरह हमारे यह पूरा पूरा यहां पर क्या हो जाता है चलिए अब हम यहां पर क्या कराते हैं इस S O CO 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 निनलता है So and we are S2 सु दिरियानी 6 तो इस थरह हमारी यहांपर पर सिंतेसिस होती है कैसे हमारे कमपॉण्ण react करते है तो इस थरह पूरा पूरा जो इताइलिन औॉक साइड यह तौनों मिलके यह कमपॉण्ण मनाते हैं इसकी क्लोरिए फोके हमारे यहां पर क्या पहूं होता है मस्टीम पहूं होता है यह हमारा जो लिंफेटिक सिस्टम होते हैं इसमें जो हमारे कुछ पर यहां पर आते हैं माइकोसेस टी सेल निम्फोमा यह भी वहारा एक तरह काम आते हैं दूसरा हमारे यहां पर ड्रग आता है यह हमारा आता है साइकलो फॉस्परमाईड तो सेम आपको यहां पर यह पर यहां पर एक थे यहां पर होता है स्युक्ति के विए हुआर हुए हंदगल में अधा और हमारे पर यहां बात नेता है तो सेम होता है एक फिर तो यह सब नॉर्मल वात हैं यह सब आप इस से पढ़ भी सकते नोर्स बगरा में इसमें कोई बड़ी बात नहीं है दाइगराम श्ट्रक्चर आपको मिलजाएगा मेन होता वो मैंने अबको यहां समझा तो यहently यहाँ पर आता है क्लोमर आ cancel का सेम होता यहानरा अधास की बात करो यह प्लिवाट केंसर है वहां पर है पर are human इम्नियों सप्रेसेंट की तरह भी काम करते हैं यानि कि यह हमारे जो इम्निय सिस्टम है उसको थोड़ा से डाउन करेगा अब इसकी जरूवत क्या बढ़ती है इम्निय सिस्टम के जो हमारे वहारे का जाते है रेपड़ी ग्रोथ होने लगें अगर वहां पर कोई कैंसर या क तो उस सेल को यह करे गा थोड़ाओत कम करे गा और इस से मारे क्या हो जाएगा सेंद्धार झाठोपन केंसर स्थम में कहने ही ऊड़ी बटी ऊड़ी दियान्हें में ओसलिंकिंग यही सब सारे कम उसने सब उसका करें तो हम इसका आपको यहां पर दिख रहा होगा थोड़ा अजिए हमारा सब्सक्राइब करें हमारे बात करें तो लिंफोमस होते हैं उसमें भी घृत करता है चलिए तो अब हमारी एक खतम होगी अब हम second यहाँ पर देखते हैं एंटी मेटा बोलाए तो यह भी हमारे बहुत जादा important तरह को यहाँ पर drugs होते हैं और यह भी हमारे बहुत जादा अतित wyd inevitably इसल्वात चेते हैं प्राइमरी स्टेप क्या पकड़ लिया था अगर हम इस डियने को रोक दें तो हमारा क्या हो जाएगा जो न्यूक्लिक एसट होता है वह भी चीज हमारी रुख जाएगी तो हमारा में फंडा चल दा पूरे का पूरे एंटी नियूप्लास्टिक चल दा चल दा बात करते हैं च्छोटी चीजों से मिलकर बनती है तो उसी था हमारा दियने बना अगर उसको देगे तो यह भी बहुत चीजेश से मलता है जैसे राइबोस सोगर हो गई फिर हमारे यहां पर नाइट्रोजेन बेस आते हैं जिनके साथ बहुत साथ आपक्सपरिमेंट करते हैं तो हमारे यह हमारे चार हमने अभी देखे थे हैं सी जी टी और यहाँ पर एडिनन ग्वाइनीन और साइटोसिं यह हमारे कुछ तो अगर हम क्या करें इसके जगा पर को हम कुछ और दे दें यानकी सिंपल दम्जो यह हमारे एक तरह से हमें को क्या बोलेंगे मेटाबॉलाइट्स बोल तो तरह तरह हैं यहां साइकल देखते हैं चीजें देखन हैं पहले हमारी गारी होते हैं यह हमारे मेटाबोलाइड और कि लिए का उती बहुत जाए पर न चाहिए को ले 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 लिए अब तक देख रहे थे एक हमारे यहां टीवी का रिमोट है यहां पर नगी लगी जो इस सेल रिमोट के चारा चल लगी है अब मालों की बच्चे कुछ आगए घर में और हम चाहते हैं कि वह क्या करें टीवी ना देखें वह ठाहिए था रहे हैं काट्वन द लेकिन और उसके लिए आप उनकों बैसे भी स्कते हैं निकाल सकते हैं आप कुछ तो यहां पर विए चलने लगई ऑब यहां पर आप किया कर सकते हैं आप उसको गायब तो आ आपके असली सेल को अटाया और नकलन खृल या कुछ खराफ तरह या बिलकुल वीक वाल यह आपने किसी जो जो देखने में सेम उसी की तरह लग रहे थे, आपने क्या गिए, उस सेल को यहांस के अंदर आपने डाल दिया, कैसे भी छिप चा, फिर आपने वो रिमॉट रख दिया, अब वो बच्चे अगर टीवी चला आएगा, तो वो रिमॉट काम नहीं करेगा, वो देखेगा अब यह चोड़ी चीज़ें हैं जिसके दार हमारा जो डी आने बन रहा है हम क्या करते हैं मैटाबॉलाइट को चेंज कर देती हैं मैटाबॉलाइट को चेंज जैसे मालों कोई गुएनिन है तो गुएनिन की जैसा ही हम कोई दूसरी चीज यहां पर लाके अभलेब करतेंगे वह जैसा है लेकिन एक्शुल में वह गुएनिन नहीं है तो अब क्या होगा कि अब भई इसकी जगह यह लगा देंगे तो बई काम थोड़ी पे ऐसा दिखाएगा जो नकली सरम ने इसमें लगाया था वह देखने में तो तरह लेकिन काम तो नहीं किया अगर काम की तरह करता तो वह टीवी चलने लगती वह केवल देखने में उसकी तरह था सेम अमारे यहां पर आते हैं कि जो हम मतलब कोई गलत चीज़ जहां पर डाल रही है वह मारे देखने में इनकी तरह है लेकिन एक्षिवल में उनका काम ऐसा नहीं है तो इसको एक तरह से बोला जाता है तो जो क्या से अब जो हमारा DNA कुछना कुछ खराब है और DNA क्या होगा रैप्लिकेट नहीं होगा और DNA रैप्लिकेट नहीं होगा तो हमारी यहां पर समझ आ गया होगा क्या इनका फंक्शन है कैसे है अब हम इसको थोड़ा टेक्निकल टर्म्स में यानि कि कुछ केमिकल की रूप म कि Ina की संथेस के लिए का होते हैं क्या है सिंबल दहाता है अब यहां पर तीछी आपर न्र०्ध का मतलब होता है कि देखने में वह उनहीं की तरह हैं तो जो हमारेत्र में प्यूरियन प्रिजान इनलोग्ष क्षATION के पिरेंदर होता ने में उसकीक का है प्रमिड्यicion ही तरह है उसी कि तरह यह कि देखने में हैं और यह हम यहांपर ले हैं इनलो Uno Canada तो टोटल में प्र हमारा है फिर हमारा यहां पर आता है अजो घुटियल। अब हम समझते हैं कि इनके अग्युल में मैं आपको एको बहुत दादा डीटेल्स में ले पढ़नी पढ़ेगी एट टू ले से जैड तक तो इतना हम डीटेल में नहीं बस मैं आपको में फंटा समझाऊंगा कि इनका काम क्या है आपको उसी से काम जहां पर चलाना पड़ेगा ठीक है चलिए देखो हमारी बॉड़ी में यहां पर रियक्शन हो रही है वह हमारी क्या यहां पर आपको समझ आ गया है यह हमारी दो में चीज होते हैं जो नाइटरोजन वेस होते हैं और यह तरह से बिल्डिंग ब्लॉक भी बोल सकते हैं इसके द्वारा हमारे जो DNA वो बन रहा है सिंबस दिवात है चलिए और यह वारे दोनों है यह अब यहाँ पर आते हूं पर्पिण ऑनलोग प्यूरि इनयगा होते हैं हममारे सेम इनिके जैसे होते हैं अब तक काम क्या होता कि वह इस कुछ और न को क्या करें और जैसे ही हमारा रुक जाएगा हमारा एडिनिन और ग्वैनिन बनना बंद हो जाएगा और जैसे हमारा एडिनिन ग्वैनिन यहां से गाइब हुए हमारा डियाने क्या हो जाएगा इनकम्प्लीट और फिर डियाने इनकम्प्लीट है तो उसकी रेप्लिकेशन नहीं हो पाए तो इसको सॉट में 6 MP बोला जाता है अब एक एंजा हमारी बड़ी में प्रिजेंट होता है हाइपो जैन्थाइन ग्वेनिन फॉस्पो राइवोजेल ट्रांस्फेरिट तो इसकी मज़स्थ से क्या होता है कि जो हमारा यह सिक्स मेर कैप्टो प्यूरिन है यह हमारा कनवर्ड यही बता है कि इसका कि यहां पर बीच में आज आएगा इन दोनों की जगापे और इसको फाइनली रोग देगा तो यहां पर इसका मेन होगा कि सेम होने की वैसे यह अपने यहां पर काम कर पाया तो यह आप समझ गया होंगे पहला आप इसके हम कुछ एक्जामपल देखें तो यहां पर ड्रक का यह हमारा स्ट्रक्चर है सिंतेजिस की बात करें तो वही हमारा सेम सिंतेजिस होगा यहां पर अब क्या होगा इस से हमारा यहां पर एक्जेंड रखें अब पर एसकी जगहा पर मंगत नॉ Tou यह हमारे मुझा कवल आफने Experimenteren सब करने में कौन है क्या है क्या है और चर्ट करने में किया कर रही है फिर हमारे यहां प्राता था तो यह संक पूरा कपर स्ट्रक्चर हो घै इसका भी काम क्या है यह हमारी प्यूरिन की मेटाबुलाइज हो रही थी यहां जो बन रहा था कैटाबुल मेरा मेरा हो रही थी उसको यह रोक देते हैं और उसी के वजह से जो DNA RNA प्रोटीन से यह चीज़ हमारी रोक जाती है यूज़े इसकी बात करने तो इम्मेनों सप्रे वारी तुसके अंदर सेम हमारी वारी में कुछ प्रेम लिए प्रिज़ेंट होते है जैसे हमारी के प्रेडा थाइमीडा थामीडिन तो अब देखो नॉर्मली यह काम कैसे करता है तो हमारी वारी प्रिजैंट होता है दी यू एम्प यानकी डी ऑक्सी योरदेन मॉनौ कि न क GeoxyThymidine Monophosphate ना हमाहरा किसमें धोता यह हमारा इस ताफ है यहां पर चलता है अब जों हमारे पिरामेडीन चाहते है तो यह क्या क्या होते हैた तो यहां पर इसका क्या होगा कि यह इस एंजाइम को इनिविट कर देगा और जैसे यह एंजाइम हमारा रुक जाएगा यह एंजाइम ही नहीं रहेगा सिंबल दी बात हैं मानो कहीं पर कार चल रही है अब उसका ड्राइवर ही नहीं रहा तो भी कार चलेगी तैसनेस हो जाएगी यह बिल्कुल ही नहीं बिना ड्राइवर की कार तो चलेगी नहीं तो यह यहां पर क्या हो रहा है कि यहां पर हमारी वर्डी में क्या हो रहा है इस हैं इनिविट कर देते हैं यह हमारे प्रिमिटिन एनलोग डिवल यह हमारी इनिवड़ करके हमारे यूरीड़िन इसमें कदूबरे नहीं हुआ ऌश यह नहीं इका हमारे इन इन-ची इसके उधी हमारे इहां पर जाएगा उनका बएक हमारा यहां नीद में उसके ना घृ टार इसमें यहां पर आता है फ्लॉक्जिद तो इस तरह का आपको इस्ट्रक्टर दिख दाएगा थोड़ा थोड़ा बहुत कॉंप्लिकेटिट हो जाता है इसको आप थोड़ा देख लेना करके जो मेकनिस में वहारा सेम है जो उपर वालेगा था फिर बात करने तो यह हमारा वहां जाएश तो यहां पर यहां पर बाकी यहां पर यहां पर यहां पर न रगाता तो यह हमारा किसमे में है यहां यहां कि यहां आती है अनलोग तो इसका हमारा सिंबल क्या होता है यहां पर फॉलिक एसिट का काम क्या होता है कि यह हमारी बॉडी में और जो हमारा थी यह किसके लिए नेसरी होता है जो हमारी वर्डी में प्यूरेन बनता है थायमदीन बनता है और कुछ अमीनो एसिद्स बनते हैं यहां यहां पर एक एंजाइम की मदद लगती इसका नाम क्या है डाइड्रोफॉलेट रेक्टेज तो इस एंजाइम की मदद्स ने लगते होते हैं तो जो हमारे फॉलीक-एसिट में काम क्या होता है यह हमारे जो ऑन इसे को आराम एंजयाम को खतम कर देगा अब जैसे यह एंजयाम रुक जाता है तो फॉलिक एसड है वहारा फॉर्दर थी एचेफ में नहीं बनेगा तो नहीं हमारा प्यूरिन बनेगा ना हमारे कुछ और अमीन एसिट बनेगे तो यहां पर इंडरक्ली देखा जाए तो इस वाले जो एन तो इसका आपको इहां पर इस ट्रोक्曲 दिख आएगा थोड़ा कॉंप्लिकेटर है आप इस चीज को देखिसें सकते हैं इसां पर फोर फार फार यहां घर और एक तरस argue स्प्रत। अब हमारे यहां पर आता है इसका बैसे डाइगराम बन जाता है मैंने यहां सिंबल लिख दिया है एंड पैरा मीथाइल अपनजल ग्लुटमेक एसेड तो यह हमारा क्या करता है अब इसको फड़र क्या कर देगा हमारा मीथो ट्रेकजेट में चाहिए यह चीज़ अमारी इस यूजेस की बात करने तो हमारे यह प्रिस्वर्य और एक्यूट लिंफोब्लास्टिक लिक्यमिया और इम्मुनोसप्रेसेंट की तरह ब्रेस्ट कैंसर नेक लंग इन सब कैंसरों में यहां क्या करता है चलिए अब यहां पर तीसरे जो यहां पर आते हैं क्लास वह आती है एं जो हाली में मतलब ज्यालप पुरान देखा गया कि यह हमारे जो एंटीवाटिक्स है यह भी हमारे एज़ या काते हैं करते है अब करते कैसे हैं इसको हम देखते हैं तो यह हमारा फंटा पर मेंकित्ष आन को दिएन आ है इस नीकिसाホंगर जुड़ेंगे और जयसे हमारा यहां पर आता है इंटर कैलिशन तो इसका आप कुछ इस तरह समझो कि जैसे हर जब हम देखने कोई बगरा हो गया या कहीं भी हो गया तो हलकी हलकी जैसे यह जुड़ रहे हैं तो बीच में कई तो यह जो हमारे यह करते हैं इन्हीं गैप सिंदर क्या हो जाते हैं बीच में जाके फिट हो जाएंगे सिंपल दी वादा क्या करेंगे जब यह जुड़ गए अब इसका जो ट्रांसक्रिप्टन या हमारे जो कौपी रैप्लिकेशन होगी रा रैने मारे बनेगा अगर यह ब नहीं होगा तो जूमक डिने वहमारा आगे नहीं बनेगा तो यह तरीका उगया पर इसको आप यह बासे इंटरकेलिशन फिर हमारे यहां पर आते हैं स्ट्रेड्ड ब्रेक अब यहांपर ब्रेक हो सकते हैं तो अगर इन तो अगर इन तीनों का इस तरह से हम क्या करते हैं तो यह करें तो यह मारे यह मोश्टली कहां से मिलते हैं और विल्यूमाइसिन से अब आप कह रहे होंगे इसके ड्रक्ट्ट्र थे जो इतने बड़े बड़े थे तो अभी टाइम का तो मैंने इसको नहीं बनाया है लेकिन वह सायद अगर हुआ तो मैं यहां पर आपको कर दूगा आ यहां नोट डाउन कर लेना यहां अगर आपको कश्ट लग रहा होगा तो आप अभी कुस्मत करना जो मैं आपको नोट करूँगा तो उसके अंदर हमारे चार ड्रक्स रह गए हैं तो इन चार रोड्रक्स के आपके जो इस्ट्रक्चर होंगे वह मैं आपको बता दूगा जो मैंने आपको अल्रेडी बता दिया जो मारा मोश्टली मेकैनिस होगा वह मारे यहां पर किस चीछ पर मारा एंटिवाटेक का में क्या होगा यहां पर इंटरकैलेशन यार्ग हमारा लैटिस के बीच में फिट होके और उस चीछ को गड़वड कर देगा तो यह हमारा में ही हमारा इंटि कैंसर को ठीक करने वाले बस बसल传े कोई देख सकते हैं चेज泉 अ कौनसी द सब्सक्राइस हो गया ऑफ लोग ने देख कि आयोरी विदिक की तरफ जाओ जड़ी बूटियों की तरफ बहुत अगया ऐसे होमियोपैसी दवाईया भी तलती है वह बहुत अगया की तवाईया है यहां पर यह हमारे ऐसी दवाईया होती जो में प्लांट के दोरा मिलती है और अगर कोई चीज आपको याद हो तो अग होता है कि हमारे और यह सब्सक्राइबवल बहुत ज़या होते हैं और प्रीवेंशन वगरा मन्सथों बहुत जयादा अच्छे काम आते हैं इसमें कौन-कौन से ढगाते हैं तो बैसिकली 3 आता है वीनलाइस्टिक तुह आता है विन क्रिश्टिन और तीस्रा हमारे यहां प तो तीन तो यहां पर जाती है है उल्क कशा अपको याद होंगे यह हमारे कुष्ट नाइट्रोजन करने वाले संथ होते हैं प्राप्ट होते हैं पाउद होते हैं वह यह पैड़ टूर सा नहीं नहीं दूदा अब देखें अगर विन ब्लाश्टिंद और विन क्रिष्ट्टिं आपको थोड़ा यहां तो आवी निया मेरे इस में तो यह जो मारा चेकुण है कैसा अब कोई बनाया हुए तो हैं निकाल दिया तो भई इस तो यह आप तो यह चीज हमारी जगह यहाँ पर बन की बिं बलास्ट इन और विन क्रिस्टिन में थोड़ा सा करेंगी कैसे अगर हमारा क्या है माइन भॉन्ड सो करते हैं यहां पर लगा है इस जगा पर बिं बलास्ट नोदाएगा और अगर यहां पर CHO लग गया तो यह हमारा का हो जाएगा विन क्रिष्टिन होताईगा बाकि यह जो हमारे second अ third position है तो second पर हमारा OCS3 लगेगा और third पर हमारा CO CS3 लगेगा तो यह हमारे दौनों में common है बस हमारे एक यहां पर difference कि आता है ठीक है चलिए तो मेकनिम आप इस तरह समझो एक हमारे यहाँ पर प्रोटिन होता है टूबेलिन तो यह तो यह कौम का होता है जो है कि आपने को पॉलिम्राइज करेखा एक लोंग चैन सब्सक्राइब करें और । बुल दो इस तरह कि हमारे दो इनका काम क्या होता है एक चीज को दूसरी अगर कि कैसे हमारे जो सेल्स होते हैं इन सेल्स के अंदर माइटोस को कॉज कराते हैं तो आप समझो अगर मैं इसको और जादा डीटेल में समझाओंगा क्या होते हैं कैसे कहूंगी यह चीज़े आपने पढ़ी नहीं होगी यह सैल डिविजन के अंदर बहुत जादा इन डेफ्ट में आती हैं है इतना समझो कि हमारे इंस प्रोटीन होता है तो मांइंस मार है के लिए मैं चीलियां हो सेमारी यह आपको पता सेлथा इस इंस इली क discounts होती है इंड सेली को इन जाय हो ए चलिएं तो यहां पर मारे आइस के लीए हमारा टीविलन बिपूल्टिन है हमार क्या कर रहा है cell division करा रहा है अब जो आ tornado करा है शिंबल धिवाद है चलिए आब जो हमारे Winkah Alkoloids इनका काम क्या होता है कि यह हमारे स़िке purse हमारे हाँ पर cells के अंदर उसके साथ यह क्या करेगा और जैसे हमारे यह trust productive करेगा उस listing को रोग किरेगा और जैसे हमारे Crunch दुखाएगा नहीं हिए अमारा फिलामेंट करेगा नहीं यह माय क्रोटेबल करेंग और अगर मैकेटोस सभय होगी तो बस आप यह समझ गए हो तो बस आप बहुत प्रोटीनन है क्या होगी कहां से ऐ लुकन तो इसका में फंडा समझ जा हट जाओगे अलागड जाओगे टॉपिक से क्योंकि इसमें बहुत जादा टॉपिक थे बस आपको में में चीज़ों का फंडा पता करना है क्या था कैसे था आप लोग यहां पर चीज समझ गए होंगे ठीक है चलिए अब अगर हम इसकी यूज तो इस तरह का है इसको यहां पर फाइनली थोड़ा आपको सर्कल में भी देनेगी तो यह इसका इसका होता है इसका काम क्या होता है इसका काम क्या होता है इसका काम क्या होता है इसका क्या होता है इसका काम क्या होता है इसका काम क्या होता है इसका काम क्या होता है इसका क्य ब्रेक होगी एक कुछ-कुछ पार्ट हमारे माले कर चलती रहती है और अरए यहा पर डिया ने डिप्लैक्स बनता है तो इस तरह बiningM क Teles Had यहां पर इतो पोड़ा इसका काम क्या होता है इसकी ब्रेक करा देगा इसको तोड़ देगा जैसे यहां अलग हो के ब्रेकिंग और रीटोइनिंग हो रही थी तो यह और यहां पर पूरा का पूरा मेकेनिग काम आता है। यहां पर पूरा का पूरा मेकैनिज्म काम आता है। उसेज़ की बात करते हैं यहां पर तो यहां किया गता है जैसे एक बात और बता दूँझे लगार को प्लांट के यहां से वहां से यह देंको देखने को था पर लग्या थे कंशर हो गया उसमें यहां अब हमारे सिंपल हो गए अब हम समझते कुछ अपने मिसलेनियस कंपाऌ पर यह हमारा इतना इफेक्टिव नहीं रहता तो यह इसका डाइग्राम है और में देखें तो इसका यह तरह हमारा सेम काम करता है यूजस की बात करें तो कैंसर जो मारे इसो फैगल ब्रेन ओवरियन है और नेक ब्रेश्ट कैंसर इन सब अब हमारा इतना इनकी कह सकते हैं कि यह बहुत जादा इफेक्टिव नहीं पर आता है और मारे यहां पर आता है माइटो टॉन तो इसका आपको यह दिख रहा होगा और मैकरी की बात करने तो बैसे तो इसका अन्नोन है लेकिन देखा ता प्रिजन डाटा में तो जो हमारे प कम कर देगा और वहां पर जैसे यू सेल स्टीमर कम होंगे तो वहां पर कैंसर आटमेटिक हदम हो जाएगा तो अगर आप यहां तक आ गए तो यह कुश्चन आपको कमेंट्स में लिखके बताना है क्यों सिंड्रॉम क्या होता है कैसे होता तो इसका अंतर आपको कमेंट्स